फाइनली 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 आज से स्टार्ट करें हम अपने b pharmacy 7th semester के लेक्चर्स वीडियोस को। तो जो आप लोगों ने चुना, जो आप लोगों की डिमांड थी, उसके अकॉर्डिंग जो हमारा पहला सब्जेक्ट होता है वो हमारा होने वाला है इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस के बारे में। अब देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये जो सब्जेक्ट है ये आप लोगों की ज़िंदगी में अब पहली बार आया है। I know कि आप लोगों ने फर्स्ट sem में एनालिसिस पढ़ा था, लेकिन वो हमारी फर्स्ट ईयर थी और ये आपकी है लास्ट यानी कि फोर्थ ईयर। तो क्या ही आपको याद होगा ये मैं समझ सकता हूँ। इसीलिए जो हमारी आज की ये वीडियो होने वाली है इसमें टोटली हम बात करेंगे इसी सब्जेक्ट के इंट्रोडक्शन के बारे में, साथ में जानेंगे कि मतलब ये एनालिसिस क्या चीज़ है, इसमें साथ में सबसे इंपॉर्टेंट कि इंस्ट्रूमेंटल मेथड्स हमारे क्या होते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या हो सकती है, इसके अंदर आप क्या क्या पढ़ने वाले हैं, ये सारी बातें आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। अब इसका जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम बात करेंगे अपने यूनिट फर्स्ट के अगले टॉपिक यानी कि यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में और फ्लोरीमेट्री के बारे में। अब यहाँ पर जो इस बार का हमारा टर्म रहेगा वो सोचा है कि ये जो हमारा सब्जेक्ट है ये थोड़ा सा अलग और कॉम्प्लिकेटेड है, तो इसको हम ट्राई करेंगे कि आपको पार्ट वाइज सारा कुछ दे सकें, मतलब दो चार टॉपिक हम एक पार्ट में करके आपको समझा सकते हैं, क्योंकि अगर पूरी लॉन्ग वीडियो होगी चैप्टर वाइज तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड और समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो वो देख लेंगे पार्ट वाइज हम इसको कर सकते हैं। बाकी आपकी जो राय है आप कमेंट सेक्शन में हमको बता सकते हैं। तो चलिए यहाँ समझते हैं, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell Pharma में, और हम प्रोवाइड करते हैं आपको free video lectures with free hand written notes. तो चलिए सबसे पहले समझता हूँ इसी एनालिसिस के बारे में कि आखिर ये एनालिसिस वर्ड क्या है और कैसे आया है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इंपॉर्टेंट नहीं है हमारा इंस्ट्रूमेंटल मेथड, हमारा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इस पूरे सब्जेक्ट के लिए ये इंस्ट्रूमेंटल मेथड्स ही होने वाले हैं और इसी के बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं। तो देखो, सबसे पहले अगर हम इस एनालिसिस वर्ड को खुद एनालाइज करें, यानी कि इस वर्ड को समझें, तो इसका मतलब होता है किसी भी चीज़ को एनालाइज करना। अब एनालाइज करने से मतलब होता है कि हम कोई भी चीज़ चेक कर रहे हैं, उसको देख परख रहे हैं। जैसे आप लोगों ने सुना होगा, आप नॉर्मल कोई भी चीज़ लेने जाओ, मार्केट में जाओ, आप कुछ भी लोगे, इवन कुछ भी खाने पीने की चीज़ लोगे, कुछ पहनने के लिए कपड़े लोगे, कुछ भी लोगे, आप उसको ऐसे पकड़ के, कपड़े को आप पकड़ के देखोगे, क्वालिटी देखोगे, कलर देखोगे, फिर अपने ऊपर पहन के ट्राई करके देखते हो कैसा लग रहा है, उसके बाद आप किसी चीज़ को लेते हो। तो वो चीज़ हमारी होती है एनालाइज करना, कि हम क्या कर रहे हैं, उसको एक तरह से चेक कर रहे हैं, उसका रिव्यू कर रहे हैं। अब इसका एग्जाम्पल आप ऐसे समझो कि जैसे आप लोगों ने मूवी देखी होगी के जी एफ, तो आप लोगों ने जो मूवी देखी के जी एफ वो आपने एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए देखी, आपने मज़े लिए, बस रॉकी भाई को देखा, एक्शन देखे, सारी कहानी देखी। लेकिन जो कुछ हमारे क्रिटिक्स होते हैं, जो मतलब रेटिंग देते हैं उनको, या कुछ हमारे जो रिव्यूअर होते हैं, जैसे आपने यूट्यूब पर देखे होंगे, फिल्मी इंडियन हो गए, सूर्य कुमार रिव्यू, तो ये सब क्या करते हैं कि ये उस मूवी की बारीकियों को देखते हैं, मतलब अंदर से कि उसमें हीरो ने एक्टिंग कैसे की, बाकी लोगों ने एक्टिंग कैसे की, डायरेक्टर ने अपना काम कैसे किया है, उसको डायरेक्ट कैसे किया, उसमें विजुअल्स कैसे हैं, उसमें इफेक्ट कैसे हैं, डबिंग कैसी है। तो वो उसमें अंदर तक जाके मूवी की एक एक चीज़ को परखते हैं, देखते हैं और उसके बाद आप लोगों को बताते हैं कि एक्चुअल में ये मूवी कैसी है, स्टोरी कैसी है, सस्पेंस कैसा है, काम कैसा है। तो उनका जो एक्चुअल में काम है वो होता है एनालाइज करना। तो वही हमको क्या है यहाँ पर एनालाइज करना पड़ेगा इस पूरे सब्जेक्ट के अंदर। अब हमारे लिए क्वेश्चन आता है कि क्या एनालाइज करना है भाई, क्या चीज़ है जो हमको यहाँ एनालाइज करनी है और क्या क्या चीज़ है उसके अंदर एनालाइज करनी है हमको।
तो देखो ये मैं अभी बोल देता हूँ कि आप थोड़ा सा पेशेंस बना के रखो, यहाँ से थोड़ी मूवी की तरह चलेगी और एंड तक आते आपके आपकी सारी कहानी सब्जेक्ट के बारे में क्लियर हो जाएगी। तो बस थोड़ा पेशेंस बना के आप वीडियो को पूरा अच्छे से देखते जाइएगा। तो देखो यहाँ पर पहले हम समझते हैं कि हमको क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर एक तरह से देखनी पड़ सकती हैं। तो इसके लिए आप वर्ड याद रखो डब्ल्यू एच ओ वाला। तो डब्ल्यू एच ओ में आपका यहाँ पे आ जाता है W for what and W for why, और एस से हमारा आ जाता है हाउ एंड how much आ जाता है। तो यहाँ पर आप ये समझ रहे हैं कि यहाँ पर हमें कोई भी चीज़ जो परखनी है वो पहले क्या है ये हमको पता लगाना है, फिर आखिर वो चीज़ क्यों है, इसके पीछे रीज़न क्या था, मतलब वो चीज़ आखिर बनी क्यों हमारी, उसके पीछे का क्या रीज़न था। फिर उसके पीछे आता है हाउ, यानी कि वो चीज़ बनी कैसे है और वो खाने पीने में जो भी है वो कैसी है, यानी कि क्वालिटी उसकी एक तरह से। और उसके बाद यहाँ पर आता है हमारा how much, यानी कि वो कितनी बनी हुई है, उसके अंदर चीज़ें कितनी है, ये सारी बातें आती हैं। तो आप थोड़ा सा समझ रहे होंगे यहाँ पर। चलो एक एग्जांपल ले लेते हैं। लेट करो कि आप लोगों ने मैगी बनाई है, तो मैगी के लिए पहले वर्ड आता है क्या है, तो भाई सिंपल सा आंसर है मैगी है और एक खाने पीने वाली चीज़ है और इन इन चीज़ों से मिलकर बनती है। अब आता है क्यों है, तो भाई भूख लगी थी इसलिए हमने मैगी बना ली है, क्यों बनाई आपको रीज़न पता लग गया। अब बनी है कि हाउ, यानी कि कैसे बनी है और कैसी बनी है, ये दोनों ही हाउ के अंदर आ जाते हैं। कैसे तो आपको बताया पानी वगैरह डाल के हमने बनाई है और ये सब बॉयल की, उसको डाला, मसाला डाला, ऐसे मनी बनाई है। और कैसे बनी है, कैसी बनी है, तो भाई खाकर आप टेस्ट करोगे बहुत ही टेस्टी बनी है, तो आपकी कैसी बनी है। उसके बाद how much यानी कि कितनी बनी है, एक बाउल बनी है, दो बाउल बनी है। तो इस तरह आपने क्या किया, उस पूरी मैगी को एनालाइज कर लिया, उसके अंदर से लेकर बाहर तक की सारी चीज़ों को आपने एक तरह से पता लगा लिया। तो मतलब ओवरऑल ये है हमारा कि एनालिसिस के अंदर हम कुछ ना कुछ चीज़ों का पता लगाते हैं। तो अब यहाँ पर हमारा क्वेश्चन आता है कि क्या हमको फार्मेसी में मैगी बनानी है? बिल्कुल नहीं। क्या हमको मैगी बेचनी है बनाकर, क्या मैगी चेक करनी है? तो बिल्कुल नहीं। तो भाई ऑब्वियसली बात है कि फार्मेसी में आप क्या करने वाले हो, फार्मेसी में आप टोटली जो है ड्रग्स के बारे में पढ़ोगे या फिर कोई फार्मास्यूटिकल जो सबस्टांस होते हैं जो फार्मेसी से कनेक्टेड होते हैं उनके बारे में आप स्टडी करोगे। तो सिंपल सी बात है कि हम यहाँ एनालाइज क्या करने वाले हैं, हम एनालाइज करने वाले हैं यहाँ पर ड्रग्स के बारे, यानी कि ड्रग्स हमारा कोई कैसा बना है, क्यों बना है, उसके पीछे का रीज़न क्या था। कोई पैरासीटामोल है तो भाई बुखार के लिए बनाई है, सिर दर्द वगैरह के लिए बनाई गई है। तो यहाँ पर आपको सारे रीज़न पता है। तो यही है हमारा कि यहाँ पर हम जो करेंगे एनालिसिस वो किसकी करेंगे, हम अपने ड्रग्स की करेंगे। तो यहाँ पर आपको दो आंसर मिल गए। अब क्वेश्चन आता है कि ये आपने डब्ल्यू तो पढ़ ली, लेकिन हम एक्चुअल में ड्रग्स की करेंगे क्या क्या चीज़ को कैलकुलेट, यानी कि क्या चीज़ को एनालाइज करेंगे। तो यहाँ पर हमारी दो चीज़ें आती हैं। पहला वर्ड हमारा आता है क्वालिटेटिव एंड सेकंड वर्ड हमारे इसके अंदर आता है क्वांटिटेटिव आता है। अब क्वालिटेटिव तो वर्ड आप समझ रहे हो कि यहाँ पर बात हो रही है हमारी क्वालिटी से बात हो रही है। अब क्वालिटी तो क्वालिटी जैसे हमारी मैगी है, तो मैगी आपने बनाई तो वहाँ क्वालिटी देखी जा रही है कि आपने कहीं मैगी के नाम पे कोई एम मतलब कोई मैगी या ऐसे कोई ये कोई अलग कंपनी की तो नहीं ले ली है, लोकल थी, आपने ओरिजिनल मैगी ली या नहीं, वो क्वालिटी हो गई। उसके बाद आपने पानी जो यूज़ किया वो अच्छा पानी यूज़ किया कि नहीं, बॉयल वाटर यूज़ किया कि नहीं, मसाला आपने अच्छा यूज़ किया कि नहीं, एम डी एच के यूज़ किया कि नहीं, तो ये उसकी क्वालिटी आ जाती है कि आपने कौन सी अच्छी चीज़ें उसमें यूज़ की हैं, कैसी की हैं। तो वही यहाँ पर है कि कोई भी जो हमारा ड्रग है उसकी क्वालिटी में चेक किया जाता है, क्वालिटेटिव। अब इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं, पहले नंबर पे आती है उसकी आइडेंटिटी, यानी कि वो एक्चुअल में वही ड्रग है जो हमको चाहिए। ऐसा तो नहीं है कि पैरासीटा के नाम पे कोई हमें फेनिक प्लस या कोई हमें आ, मतलब एस्प्रिन वगैरह खिला रहा हो, तो ये चीज़ आपको यहाँ देखनी पड़ेगी। और उसके बाद यहाँ तीन चीज़ें हमारी मेन आती हैं।
आती है सेफ्टी, एफिकेसी एंड प्योरिटी आती है। सेफ्टी भाई ये भी आपको बताया कि जो दवाओं का काम होता है उसमें मेन ये होता है कि जो दवा आप खा रहे हो उसके फ़ायदे चाहे एक बार को ना हो लेकिन नुकसान कोई नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने कोई दवा खाई, फ़ायदा तो हुआ नहीं, उल्टा उसने आपके बॉडी में रिएक्शन करके आपको और बीमार कर दिया, तो ये थोड़ा नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। इसलिए सेफ्टी बहुत ही मस्ट कंपलसरी चीज़ है। आप देखो सबसे पहले सेफ्टी ही लिखा जाता है हर तरफ। तो क्वालिटेटिव टेस्टों में जो हम किसी भी ड्रग की करते हैं उसमें हम पहले सेफ्टी देखते हैं, उसकी एफिकेसी देखते हैं कि कितना इफेक्टिव है, उसकी प्योरिटी देखते हैं, उसकी आइडेंटिफिकेशन, ये सारी बातें हम करते हैं। तो ये हमारा हो गया क्वालिटेटिव टेस्ट आते हैं। और कुछ हमारी आती है क्वांटिटेटिव प्रॉपर्टीज़। तो इसमें बेसिकली हम अमाउंट और कंसंट्रेशन बोल सकते हैं, इन चीज़ों को चेक करते हैं। यानी कि कोई भी जो हमारा ड्रग है, अगर आप लोगों को याद हो तो एक हम मतलब पहले हमने एक्सपेरिमेंट वगैरह कभी किया था कि कोई भी जो हमारा ड्रग है यहाँ पे आपने अपना ड्रग मतलब यहाँ पे सॉल्युबल कर दिया, उसके बाद इस पूरे लिक्विड में जो हमारा ये सॉल्वेंट था इसमें हम देखते थे कि जो हमारा ड्रग है वो कितना सॉल्युबल हो गया। तो उसके लिए आप क्या करते थे, यहाँ से थोड़ा सा कंटेंट निकालते थे और उसके बाद सारे काम करने के बाद उसको क्या करते थे, हम एक इंस्ट्रूमेंटल डिवाइस में डालते थे। वो डिवाइस मैं आपको आगे बताऊंगा, उसमें डालते थे, तब वो डिवाइस के जरिए हमको पता लगता था कि कोई भी ड्रग है वो कितना अमाउंट एक्चुअल में उसका प्रेजेंट है। तो अमाउंट और कंसंट्रेशन जैसी चीज़ें पता लगाने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर क्वांटिटेटिव प्रॉपर्टीज़ के बारे में पता करते हैं। साथ में जो हमारे यहाँ क्वालिटेटिव वाले हैं, कई बार इसको चेक करने के लिए भी हम क्वांटिटेटिव प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करते हैं। जैसे लेट करो कि सेफ्टी या हमारी कोई एफिकेसी है, तो एफिकेसी पता करनी है तो हमने किसी ड्रग की बायोटी पता लगाई कि उसकी 80% है स्टैंडर्ड वाले की। उसके बाद हमने कोई टेस्ट ड्रग बनाया, उसको हम चेक करते हैं, तो अगर उसकी भी क्वांटिटेटिव हमने मेजर की कि भाई उसकी भी अगर एट्टी परसेंट आ रही है, तो यहाँ पर हमने देखा कि क्वांटिटेटिव से हमने उसकी क्वालिटेटिव को पता लगा लिया कि यहाँ पर अगर उसकी वैल्यू जो स्टैंडर्ड के बराबर आ रही है तो भाई उसकी एफिकेसी अच्छी है, यानी कि उसकी क्वालिटी सही है, और अगर ऐसा नहीं आता तो उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। तो इस तरह हम क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव दोनों ही प्रॉपर्टीज़ को एनालाइज करते हैं अपने ड्रग्स के बारे में। इस एनालिसिस के अंदर ये सारी चीज़ें आपको पता लग रही हैं। तो अगर हम इस एनालिसिस वर्ड को यहाँ पर देखें तो हमारा क्या बन के आता है कि टू एनालाइज या check the qualitative and quantitative properties of any drug या कोई भी फार्मास्यूटिकल सबस्टांसेस। यानी कि इस एनालिसिस के अंदर हमने ये समझा कि हम कोई भी जो हमारा ड्रग है या कोई भी हमारा जो फार्मास्यूटिकल सबस्टांस है उसकी हम क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव चीज़ों को पता लगा रहे हैं। ये हमारा यहाँ पर हो गया। अब यहाँ हमको कुछ आगे की टर्म समझनी है कि मान लो कोई भी ड्रग्स है या कोई फार्मास्यूटिकल्स है, उसका जो हम एनालिसिस कर रहे हैं तो वो कर कैसे रहे हैं, यहाँ मेन चीज़ आती है। तो कैसे करते हैं, हम करते हैं यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स का यूज़ करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स का यूज़ करते हैं। अब ये जो हमारे मेथड्स हैं वो दो तरह से हो सकते हैं। एक हमारा हो सकता है ओरली या नोटबुक। जैसे मान लो आपसे पूछा कि दो प्लस दो कितने होते हैं, आपने दिमाग में लगाया दो प्लस दो चार होती हैं, लेकिन अब आपसे कोई कहे कि भाई प्रूफ करके दिखाओ कि दो प्लस दो चार होते हैं, तो ये आप क्या आ जाते हैं कुछ फिजिकली या एक्सपेरिमेंटली कि आपको करके दिखाना है। तो आप क्या करोगे, ये चार पेन आप कहोगे देखो एक ये हो गया, एक ये हो गया दो, एक ये हो गया, एक ये हो गया दो, तो दो और दो को हमने जोड़ दिया, अब देखो वन टू थ्री वो चार हो गए। तो एक तरह से आपने फिजिकली वहाँ पर तुरंत उसको करके दिखा दिया।
तो उसी तरह जो हम यहाँ पर ड्रग्स के बारे में अपने पढ़ेंगे तो उनको हमें यहाँ क्या करना है, फिजिकली या एक्सपेरिमेंटली हमको उनको एनालाइज करना है एक्चुअल में। इस बार हमको सिर्फ कॉपी पे करके नहीं देखना, क्योंकि अब लास्ट ईयर में आ गए हो, आपको फिजिकली लैब वगैरह में, कंपनी वगैरह में जाके ये सारे काम करने पड़ेंगे। तो ये आपको फिजिकली और एक्सपेरिमेंटली करने पड़ेंगे। और ये जब आपको काम करने पड़ेंगे तो आपको इसके लिए चाहिए होंगे इक्विपमेंट चाहिए होंगे, या इसी को हम जो है इंस्ट्रूमेंट बोल सकते हैं। तो यहाँ पर जो आप मेथड यूज करोगे वो आप करोगे इंस्ट्रूमेंटल के साथ, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, इंस्ट्रूमेंटल मेथड बोल सकते हैं। तो अब अगर हम यहाँ पर डिफाइन करें तो क्या बोल सकते हैं कि to check the qualitative and quantitative properties of any drug या pharmaceuticals by using different different instrumental methods. यानी कि यहाँ पर जो हम किसी भी ड्रग की या फार्मास्यूटिकल्स की क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव प्रॉपर्टीज़ को पता लगाते हैं किसी भी इंस्ट्रूमेंटल मेथड के द्वारा, इसी को हम ये पूरा सब्जेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। अब यहाँ पर जो मेन चीज़ आती है वो आते हैं हमारे यही इंस्ट्रूमेंटल मेथड्स के बारे में। तो अब इसके बारे में यहाँ पर हम समझते हैं। तो यहाँ पर देखा जाए, देखो वैसे तो बहुत सारे हैं इंस्ट्रूमेंटल मेथड, लेकिन जो हमारा सिलेबस है जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा इसके अंदर मेनली हमारी दो ही चीज़ें आप देखोगे। यहाँ हमारी क्या है, स्पेक्ट्रोस्कोपी है फर्स्ट यूनिट, सेकंड यूनिट और थर्ड यूनिट से हमारी लग जाती है chromatography, third, fourth and fifth. तो यहाँ दो हमारे स्पेशली मेथड्स यूज़ किए गए हैं, एक हमारा आता है क्रोमेटोग्राफी, एक हमारा आता है स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो जो भी हमारे ये हैं हमें इन्हीं के बारे में यहाँ पर टोटल पढ़ना पड़ेगा। अब अगर मोटा मोटी ऊपर ऊपर से देखा जाए तो मेनली जो स्पेक्ट्रोस्कोपी है वो हमारी कोई भी ड्रग की क्वालिटेटिव प्रॉपर्टीज़ के बारे में पता लगाता है, और जो क्रोमेटोग्राफी है ये हमारी उसकी क्वांटिटेटिव प्रॉपर्टीज़ के बारे में पता लगाता है। जैसे आर एफ वैल्यू वगैरह हो गई, आपने शायद ये फार्म फार्माकोग्नोसी में थोड़ा सा पढ़ा था, बाकी अभी मैं ज़्यादा ये ऊपर से बता रहा हूँ, जब हम इस सब्जेक्ट को अंदर से पढ़ेंगे लेक्चर वाइज तो आपको सारी चीज़ें डिटेल्स में मिल जाएंगी। तो अब हमको यहाँ पर ये समझना है कि जो हमारी ये प्रॉपर्टीज़ हैं क्रोमेटोग्राफी, स्पेक्ट्रोस्कोपी, क्या हमें यहाँ पर ड्रग को एनालाइज करना पड़ेगा? जी करना है थोड़ा बहुत, लेकिन जो मोस्टली हमें काम क्या करना है वो क्या करना है कि हमारी जो ये चीज़ें हैं क्रोमेटोग्राफी और ये है, हमें इन चीज़ों के बारे में बहुत डिटेल्स में पढ़ना है। और जो हमारे जैसे स्पेक्ट्रोस्कोपी हो गए तो इन सब के हमारे इंस्ट्रूमेंट एक्चुअल में आते हैं, उन इंस्ट्रूमेंट के बारे में भी हमको पढ़ना पड़ेगा। और अगर आपकी लैब्स वगैरह में यानी कि कॉलेज में जो प्रेजेंट हो तो आप फिजिकली भी उनको देखना, लैब वगैरह में देखना और अच्छे से इनको देखना, क्योंकि जो हमारा प्रैक्टिकल है वो हमारा इस सब्जेक्ट का है, यानी कि इंस्ट्रूमेंटल मेथड एनालिसिस का प्रैक्टिकल हमको करना है, देखना पड़ेगा। तो अगर लैब में जी आपके इंस्ट्रूमेंट या इक्विपमेंट प्रेजेंट है तो वहाँ जाके आप इसको एनालाइज भी करना, क्योंकि फिजिक जो प्रैक्टिकली आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो अब देखा जाए तो आपको इसके अंदर क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, तो देखो स्पेक्ट्रोस्कोपी में आपको देखना है, जैसे यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी हो गई, अल्ट्रा वाइड, या फिर यहाँ पर I R हो गई, इंफ्रारेड वाली हमारी स्पेक्ट्रोस्कोपी हो गई, ये सब चीज़ों के बारे में आपको टोटली पढ़ना है कि ये एक्चुअल में है क्या, इसका बेस क्या है, फिर ये आपस में काम कैसे करते हैं, इसका मैकेनिज्म क्या है, इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें इन्वॉल्व हो रही हैं, इससे रिलेटेड सारा कुछ आपको इस वाले मतलब जो सब्जेक्ट है इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा। सेम फंडा हमारा क्रोमेटोग्राफी में, क्रोमेटोग्राफी क्या होती है, इसके पार्ट टी एल सी हो गया, thin layer chromatography, paper chromatography, gas chromatography, H P L C high pressure liquid chromatography, H P T L C high pressure ये थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। तो इन सब के बारे में आपको जो है डिटेल्स में यहाँ पर पूरे के पूरे पढ़ना पड़ेगा। और यही है आपको यहाँ से लेके इस स्पेक्ट्रोस्कोपी से और यहाँ तक पूरा आप खत्म करोगे ना, आपका ये पूरा सब्जेक्ट खत्म हो जाएगा। तो सबके बारे में आपको यहाँ पढ़ना पड़ेगा, जो आपने शायद बहुत ही शॉर्ट में फार्माकोग्नोसी में पढ़ा था फिफ्थ सेम में शायद या फोर्थ सेम में। तो बस यहाँ पे आपको ये डिटेल्स में अच्छे से पढ़ना पड़ेगा पूरा का पूरा। और साथ में आपको इसके इंस्ट्रूमेंट के बारे में, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, तो ये हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है ये हमारा होगा यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी हो गया। तो ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा पूरा का पूरा। तो इन्हीं सब के बारे में आपको अच्छे से और डिटेल्स में पूरे के पूरे सब्जेक्ट पढ़ना यही है। तो एक एक करके हम सबको स्टार्ट करेंगे और जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में, स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होती है सारी की सारी बातें आपको करेंगे। साथ में यहाँ थोड़ा सा और लिखा है कि क्या क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम क्वालिटी को पता करते हैं, किसी के स्ट्रक्चर को पता करते हैं, उसकी आइडेंटिटी करते हैं, ड्रग की प्योरिटी पता करते हैं, और इंट्रैक्शन, जैसे कोई भी जब ड्रग या कोई मेडिसिन बनती है तो एक्सीपिएंट और ड्रग मेडिसिन सारे मिलते हैं, तो उनके इंट्रैक्शन कैसे होता है, या क्वांटिटेटिव एनालिसिस, मतलब देखा जाए तो टोटल हम ड्रग को यहाँ पे पूरा ही खोल के रख देते हैं, उसके अंदर की एक एक चीज़ों को यहाँ पे हम बारीकी से पढ़ते हैं। तो यही था टोटल हमारा इस सब्जेक्ट के बारे में। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि क्या हम पढ़ते हैं एक्चुअल में इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस के अंदर, यानी कि टोटल यहाँ पर ये एनालिसिस मेन नहीं, मेन है हमारे जो इंस्ट्रूमेंटल मेथड्स हैं ये मेन है कि यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी, आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी, टीएलसी और ये सब हमारे जो मेथड्स हैं ना, ये हमारे मैथ हैं और इन्हीं के बारे में हमको यहाँ अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। तो आई होप आप लोगों को आज की वीडियो में सब समझ आ गया होगा। अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी ऐसे ठीक से पढ़ा रहे हैं कि नहीं सारा कुछ आप कमेंट करके बता सकते हो, और जो हमने अभी बताया वैसे आपको बताना है कि नहीं, ये सारी बात आप अच्छे से बता सकते हो। बाकी एक क्वेश्चन है आप लोगों से, अगर आप लास्ट तक यहाँ तक आए हैं तो डिफाइन स्पेक्ट्रोस्कोपी, आप स्पेक्ट्रोस्कोपी से क्या समझते हैं कमेंट करके बताएं। बाकी नेक्स्ट वीडियो में तो मैं टोटल इसके ऊपर बनाऊंगा तो आपको आंसर वहीं पर इसके सारे मिल जाएंगे। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक thank you, take care and आप सभी लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। जय हिंद दोस्तों।